स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि कल आपको केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के बारे में बताया गया था, जिसमें बताया गया केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के तीन भाग हैं, मध्यमान, मध्यांक और बहुलांक, means mean, median and mode. आज आपको हम MEAN के बारे में बता रहे हैं, यानी मध्यमान के बारे में बता रहे हैं। सामान्य भाषा में जिसे हम औसत या एवरेज कहते हैं, सांख्यिकीय भाषा में उसे मध्यमान कहा जाता है। अर्थात कुछ प्राप्तांकों के संपूर्ण योग का प्राप्तांकों की संख्या से भाग देने पर जो कुछ भी आता है वो भागफल आता है, वो उसका मध्यमान होता है। जैसे जब किसी एक समूह के आंकड़ों अथवा प्राप्त अंकों को जोड़कर समूह की संख्या से भाग दे देते हैं और फिर जो राशि प्राप्त होती है उसी राशि को उस समूह के आंकड़ों का मध्यमान कहा जाता है। इसे ब्लोमर्स एंड लिंडक्विस्ट ने परिभाषित करते हुए कहा है कि प्राप्तांकों के वितरण के स्केल पर मध्यमान ऐसा बिंदु है जो प्राप्तांकों के योग में उनकी संख्या से भाग देने पर आए। The mean of a distribution of scores is the point on the score scale corresponding to the sum of the scores divided by their number. Next, अब मध्यमान की गणना के लिए दो प्रकार से इन, इन आंकड़ों की गणना की जाती है। पहला अवर्गीकृत आंकड़ा है और दूसरा वर्गीकृत आंकड़ा है। अनग्रुप डाटा और ग्रुप डाटा। इसमें भी वर्गीकृत आंकड़ों में भी दो मेथड है, लंबी विधि और सूक्ष्म विधि। आपको अवर्गीकृत आंकड़ा का सबसे पहले फार्मूला आपको बता दें। नेक्स्ट, अवर्गीकृत आंकड़ा के लिए जो फार्मूला है एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स अपान एन। इसमें एक्स बार जो है वो मध्यमान है, सिग्मा योग चिन्ह है, एक्स प्राप्तांक और एन प्राप्तांकों की संख्या है। लेकिन अगर, अगर अवर्गीकृत आंकड़ों में कल्पित माध्य द्वारा मध्यमान निकालना है तो उसके लिए जो फार्मूला है एक्स बार बराबर A M plus sigma D upon N, इसमें वही एक्स बार मध्यमान, ए एम कल्पित माध्य, सिग्मा डी विचलन का योग है और एन प्राप्तांकों की संख्या है। नेक्स्ट, लेकिन अगर